स्वागत है आपके अपने YouTube channel ITI Pathshala में। तो बच्चों, आज हम मफ कपलिंग की ड्राइंग करेंगे। तो उससे पहले ये आपकी half lap muff coupling है। तो उससे पहले देख लेते हैं कि ये कैसे होती है, कैसे ज्वाइन करते हैं इसमें। तो इस इस कपलिंग में क्या करते हैं, ये आपकी दो शाफ्ट है, ये शाफ्ट वन और शाफ्ट टू। तो ये आपका मफ है। तो इस मफ के अंदर दोनों शाफ्ट को की की हेल्प से ज्वाइन करते हैं। तो आपको इसकी असेंबली बनाने के लिए आ सकती है एग्जाम में। तो ये जो दोनों शाफ्ट है एक दूसरे पर बीच में लैप करते हैं, जैसे आप नीचे देख सकते हो, इसमें देख रहे हो आप, ये जो रेड वाली शाफ्ट और ये व्हाइट वाली शाफ्ट दोनों क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक दूसरे पे लैप कर रहे हैं, मतलब एक दूसरे के ऊपर। जब इन दोनों शाफ्ट को अंदर इस तरफ से इसको इंसर्ट करोगे इस तरफ से, और ये आपकी की है तो इसमें अंदर यहाँ से की इंसर्ट कर देंगे। तो इस तरीके से आपकी दोनों शाफ्ट क्या होंगी, ज्वाइन होगी। तो इस तरह की जो कपलिंग होती है उसको क्या बोलते हैं, half lap coupling. ये लैप करेंगे, जो ये ये वाला जो पोर्शन होता है ये एक शाफ्ट दूसरे शाफ्ट के ऊपर लैप करेगी यहाँ पर, मतलब रखी जाएगी। तो इसलिए इसका नाम पड़ता है half lap coupling. तो आप देख रहे हो ये मफ था, मफ के अंदर हमने दो शाफ्ट इंसर्ट कर रखी है। तो इस तरीके से आपकी half lap coupling बनती है। तो आइए इसकी ड्राइंग शुरू करते हैं। ड्राइंग शीट पर कैसे ड्राइंग बनाएंगे, तो किस तरीके से क्वेश्चन आ जाता है।
तो आज हम half lap muff coupling की ड्राइंग बनाएंगे। तो इस क्वेश्चन में आपको जो सभी डायमेंशन है डी की टर्म में गिवन है, ठीक है। जैसे आप डायामीटर दे सकते हो, ये 1.5, 1.4 डी, जो ये सर्कल है हब का आउटर डाया है वो कितना है 2.5 डी। और क्वेश्चन में हमें डी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 30। तो सबसे पहले क्या करोगे, जितनी भी डायमेंशन है इसमें डी की वैल्यू रख लोगे आप, ठीक है। डी की वैल्यू रखकर कैलकुलेट करोगे। जैसे यहाँ से यहाँ तक की लंबाई कितनी है 4.2 डी, और डी की वैल्यू कितनी दे रखी है क्वेश्चन में 30। तो हमने डी की वैल्यू 30 यूज करके ये वाली लेंथ कैलकुलेट कर ली। तो 4.2 इंटू थर्टी तो कितना आ गया 126 एम एम। इसी तरीके से यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई है वो कितनी है 3.5 डी, और डी की वैल्यू कितनी रखनी है आपको 30। तो 3.5 को जब 30 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा आपके पास 105 एम एम। तो इस तरीके से पहले क्या करोगे आप सभी डायमेंशन को कैलकुलेट कर लोगे, उसके बाद ड्राइंग बनाना शुरू करोगे। तो आइए इसकी ड्राइंग बनाते हैं। सबसे पहले इसकी सेंटर लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद ये बीच वाला जो आपका मफ है, ये मफ की ड्राइंग बनाएंगे। तो जो मफ की ऊंचाई है इसकी ऊंचाई के बराबर है, ठीक है। जो आप ये साइड व्यू देख रहे हो, साइड व्यू में जो ये डायामीटर है। तो ये डायामीटर कितना है? 2.5 डी, जिसको हमने कैलकुलेट किया तो कितना आया? 75 mm। तो जो इस मफ की ऊंचाई है कितनी है? 75 mm। और इस मफ की लंबाई कितनी है? 3.5 डी में डी की वैल्यू रखी 30, तो ये कितना आ गया? 105। तो आपका ये मफ बनेगा जिसकी ऊंचाई कितनी रखनी है आपको? 75, और ये वाली लंबाई कितनी रखनी है? 105। तो इस तरीके से आप मफ की ड्राइंग बनाओगे। तो इसकी ऊंचाई रखनी है आपको 75, साढ़े सैंतीस ऊपर साढ़े सैंतीस नीचे, और जो इसकी लंबाई है वो कितनी है? 105। उसके बाद इसमें ये शाफ्ट बनेगी अंदर की तरफ। तो जो शाफ्ट का डाया में कितना दे रखा है? फोर वन पॉइंट फोर डी। तो डी की वैल्यू पर रखने पे ये कितना आ गया? 42। तो यहाँ सेंटर पॉइंट से 21 ऊपर 21 नीचे, ये आपके अंदर मफ के अंदर होल बन गया आपका, जिसका डाया कितना है? 42। ठीक है, यहाँ से हमने कैलकुलेट किया जो ये वाला डायामीटर था। अब इसके अंदर ये शाफ्ट बना दोगे दोनों तरफ, तो इसकी लंबाई कितनी है? 126। तो सेंटर पॉइंट से 63 इधर और 63 इधर, इस तरीके से लाइन लगा लेनी है। ये जो लाइन ली है हमने सेंटर पॉइंट से 63 इधर लेंगे और 63 इधर, क्योंकि इसकी कुल लंबाई यहाँ से यहाँ तक कितनी है? 126 है। तो ये आपकी शाफ्ट बन गई यहाँ से लेके यहाँ तक की। उसके बाद इसको हल्का सा राउंड फिगर देके और ये एंड पोर्शन कंप्लीट करने आपको। तो जो इसका अंदर वाला डाया, उसके बाद ये वाला सेक्शन बना देना आपको दोनों तरफ। तो इस तरीके से आप मफ के अंदर दो शाफ्ट डाल चुके हैं हम। अब क्या करोगे, इसमें आपको की बनानी है। ठीक है, अब जो की की डायमेंशन है डब्लू और टी गिवन है, बाकी डायमेंशन गिवन नहीं है। तो आप याद रखना जो की की विड्थ होती है।
वो होगी आपकी डाया का चौथा हिस्सा। तो तो डाया में कितना दे रखा है? तीस तो थर्टी अपॉन फोर तो ये seventy five seven point five M M आएगा। तो आपको नियर अबाउट एट एम एम की विड्थ लेके चलना है, ठीक है? इसको राउंड फिगर में कर लेना। जो इसका विड्थ बनेगी की की, ये वाली विड्थ, ठीक है? वो डायामीटर का चौथा हिस्सा होता है लगभग। तो इसमें गिवन नहीं था तो हमने कैलकुलेट कर ली। तो डाया की वैल्यू थर्टी रख के। उसके बाद जो इसकी थिकनेस है टी, वो डाया का लगभग पांचवा हिस्सा होता है। रेक्टेंगुलर की की बात कर रहे हैं हम तो थर्टी अपॉन फाइव तो यह कितना आ जाएगा आपके पास? सिक्स एम एम तो इस तरीके से आपकी की की डायमेंशन कैलकुलेट कर लेनी है आपको। अब इसके अंदर हम की बनाएँगे। जो की की थिकनेस है वो कितनी है? सिक्स एम एम तो जो ये लाइन दिख रही है आपको शाफ्ट की तो सिक्स एम एम की है, की हाइट है तो थ्री एम एम ऊपर, थ्री एम एम नीचे, दोनों तरफ़ बनाओगे, क्योंकि आपको की बनानी है तो इस लाइन को क्या कर देना आपको? डॉटेड कर देना है, इरेज करके। तो जो की की हाइट थी टोटल सिक्स एम एम थी तो थ्री एम एम नीचे, थ्री एम एम इस लाइन से ऊपर रखनी है आपको। इस तरीके से ये शाफ्ट में की बना चुके हो आप, ये आपकी शाफ्ट की की है। उसके बाद क्या करोगे, इसका साइड व्यू बनाओगे, तो इधर आपका साइड व्यू आएगा। तो जो साइड व्यू बनाओगे, जो बार वाला डाया होगा आप यहाँ से कैलकुलेट कर लोगे, जो 75 mm था तो इसकी रेडियस इतनी रखनी है आपको। उसके बाद जो अंदर वाली रेडियस है आपकी शाफ्ट की, इधर से कैलकुलेट करना। और जो ये अंदर वाला सर्कल लगा हुआ वो ये पंद्रह एम एम का जो शाफ्ट का ये वाला एंड पोर्शन है। अब आप इसमें की बनाओगे तो जो की की विड्थ कितनी है हमारे पास? एट एम एम और हाइट किसके पैरेलल इसके बराबर रखनी है आपको सिक्स एम एम के बराबर। अब बचा क्या आपका, ये मफ में सेक्शनिंग करनी है 45 डिग्री की लाइन पर, और जो ये अंदर टेपर है, क्योंकि half lap muff coupling है तो ये टेपर में है, तो सेंटर पॉइंट से जो इसकी लंबाई है टोटल यहाँ से यहाँ तक कितनी है तीस, तो दोनों तरफ कितना कितना रखना है पंद्रह पंद्रह। तो जो इसका सेंटर पॉइंट था इसकी लंबाई 105 थी, तो 105 का बावन पॉइंट दो पे सेंटर था, लंबाई 30 है तो 15 15 दोनों तरफ लेकर।
पंद्रह एम एम इधर, पंद्रह एम एम उधर। अब ये जो मफ था एक दूसरे के ऊपर ऐसे, ये टेपर में था, बिल्कुल फ्लैट नहीं थे, टेपर में थे। तो आपको क्या करना है, तीन एम एम इधर से ऊपर और तीन एम एम इधर नीचे, दोनों तरफ तीन एम एम ले लेना है। तीन एम एम इधर और इधर तीन एम एम ऊपर, और इसको ऐसे मीट करा देना है। एक, एक शाफ्ट तो ये आपकी इतनी और दूसरी शाफ्ट ये है इतनी। इस तरीके से ये दो शाफ्ट है एक दूसरे के ऊपर। उसके बाद इसमें सेक्शनिंग करोगे 45 डिग्री की एंगल पर। ये लाइनें बिल्कुल पैरेलल हो, सबके बीच में बराबर गैप हो और 45 डिग्री के एंगल पर हो। तो इस तरीके से आपकी half lap muff coupling की ड्राइंग पूरी हुई। तो बच्चों एग्जाम में आ सकता है, तो इसकी एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लेना।
Thank you हमारी वीडियो देखने के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों।